जहां एक तरफ भारतीय टीम की वर्ल्ड कप से वापस, जी हां, बिना पवेलियन पहुंचे वापस लौटने की लौटने की खबर ने सबको निराश कर दिया। सेमीफाइनल में मिली करारी हार के बाद भारतीय टीम की बल्लेबाजी पर तमाम सवाल उठे, तो वहीं टीम की आलोचना करने में पीछे नहीं रहे कोच ravi shastri. जी हां, स्वीकार कर लिया है ravi shastri ने कि नंबर चार को लेकर बड़ी गलती हुई है। जी हां, फूटा है गुस्सा ravi shastri का नंबर चार को लेकर। जी हां, हार के बाद, इस बड़ी हार के बाद कोच ravi shastri ने क्या कहा है हम आपको बताएंगे हमारे चैनल में। स्वागत करते हुए आप सभी का next9sports में आज की इस बड़ी खबर के साथ आपको रूबरू करा दे। icc world cup 2019 को लेकर क्या कहना है कोच ravi shastri का team india के परफॉर्मेंस पर सेमीफाइनल में मिली हार पर। नंबर चार पर मजबूत बल्लेबाज की जरूरत थी, ये कहना है कोच ravi shastri का। जी हाँ, कोच ravi shastri ने स्वीकार कर लिया है कि नंबर चार पर जिस भी क्रिकेटर को भेजा गया वो बहुत ही बड़ी भूल थी। यहाँ तक कि उन्होंने केएल राहुल को लेकर भी बात की, उन्होंने ms dhoni को लेकर भी बात की, जिनकी परफॉर्मेंस का सभी को उम्मीद था कि वो अहम वक्त पर बदल सकते हैं। एक ms dhoni का रन आउट होना कैसे सबको निराश कर गया ये सभी जानते हैं, लेकिन यहाँ पर क-, कोच ravi shastri ने इस बार बहुत ही बड़ा बयान दिया है। उन्होंने गुस्सा किस तरह से निकाला है हम आपको बताना चाहेंगे। दरअसल केएल राहुल को लेकर सभी जानते हैं कि केएल राहुल जिस तरह से ओपनर बने रहे हैं, उनका परफॉर्मेंस पहले बोलता नजर नहीं आया, लेकिन कोशिशें यही थी कि केएल राहुल अगर परफॉर्मेंस नहीं देते हैं तो जिस तरह की साझेदारी rohit sharma virat kohli की रही है वो मैच को पलट सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं हो पाया। एक साथ तीन तीन विकेट एक एक रन पे गिर जाना बहुत ही बड़ी परेशानी का कारण बना, हार की सबसे बड़ी वजह बनी। तीन तीन विकेट का गिर जाना एक साथ, rohit sharma से लेकर virat kohli, केएल राहुल। ऐसे में dhoni को लेकर उनका कहना था कि नंबर सात पर ms dhoni का बल्लेबाजी करने के पीछे क्या कारण था। ravi shastri ने बताया कि dhoni बल्लेबाजी करने अगर पहले आए और आउट हो जाए तो ऐसा नहीं हो सकता था। अनुभव की जरूरत बाद में होती है, पहले नहीं। ravi shastri का फिर से गुस्सा ms dhoni पर निकला है, यानी कि उनका यही मानना है कि सातवें नंबर पर ms dhoni आए और सातवें नंबर पर उन्हें टीम को संभालना था, उन्हें किसी भी हाल में टीम को बनाकर रखना था, बैलेंस मेंटेन करना था। वैसे इसकी कोशिश भी ms dhoni ने बहुत की, लेकिन उनका रन आउट हो जाना सबसे बड़ा कारण बना। ये कहना था ms dhoni को लेकर कोच ravi shastri का। जी हाँ, बेहतर फिनिशर है ms dhoni, ये मानते हुए उन्हें सात नंबर पर लाया गया। पहले उन्हें नहीं लाया गया क्योंकि पहले ऐसे क्रिकेटर्स की ज़रूरत थी जो कि बड़े स्तर पर रन बनाए और आउट ना हो। ravi shastri ने फिर से यहाँ dhoni की परफॉर्मेंस पर सवाल खड़े कर दिए। वहीं ravi shastri ने मैच के परिणाम को लेकर बताया कि यहाँ पर बारिश भी अहम रोल प्ले करता नजर आया। ravi shastri का कहना था कि दो दिन तक मैच चलना, इससे मैच के परिणाम का अहम जो परिणाम था ये कहीं ना कहीं अहम रोल बना। team india के उत्साह की भी कमी नजर आई। ravi shastri काफ़ी ज़्यादा नाराज़ नजर आए। के राहुल को लेकर उनका कहना था कि बदलाव करने में देर हो गई। टेस्ट क्रिकेट का सलामी बल्लेबाज में जब टीम जुड़े थे तो उसी वक्त बदलाव करना था, लेकिन इस वक्त बदलाव बिल्कुल भी संभव नहीं था। तो जाना आपने ravi shastri का बयान, उनका गुस्सा dhoni पर ही था। कहीं ना कहीं आज भी सवाल यही है, क्या इस मैच में जिम्मेदार हार के सिर्फ और सिर्फ dhoni, क्या वाकई में कप्तानी में कमी हुई या फिर टीम मैनेजमेंट में कमी? आप हमें कमेंट करके इसके बारे में बताएं। फिलहाल लेते हैं आपसे इजाज़त। नमस्कार।